सभी ज्योतिष प्रेमियों को प्रणाम, नमस्कार। स्वागत है आपका आज के वीडियो में और स्वागत है आपका AstroGuruji यूट्यूब चैनल पर। आज जो विषय है वो है शतभिषा नक्षत्र में ग्रहों की स्थिति का फल क्या होगा। शतभिषा नक्षत्र से स्पष्ट है, नाम से ही स्पष्ट है कि सौ प्रकार की चिकित्सा में प्रयोग किए जाने वाले भैषज्य, भैषज्य यानी वो औषधियाँ जो कि चिकित्सा में प्रयोग करने से लाभकारी होती हैं, इसीलिए इस नक्षत्र की विशेषता है। और इस नक्षत्र में सूर्य की स्थिति हो, सूर्य की स्थिति चारों चरणों में अलग-अलग फल क्या होता है उसका, सूर्य से लेकर के केतु तक हम आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि कौन से नक्षत्र में कौन सा ग्रह क्या फल प्रदान करते हैं। फिर इन नक्षत्रों में ग्रहों की स्थिति पर दूसरे ग्रहों की दृष्टि का फल क्या होता है, फल होता कब है, फल होता है उसकी दशा या अंतर्दशा के समय में। जब कुंडली में हम देखते हैं कि ग्रह की दशा अंतर्दशा का समय चल रहा है तो ये फल अवश्य काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आपको प्रतीत होंगे घटित होते हुए। तो इसीलिए राशियों की तुलना में नक्षत्रों पर मेरा ज़्यादा विश्वास है और नक्षत्र वैदिक काल से ही प्रयोग किए जाते रहे हैं। वैदिक काल में केवल और केवल नक्षत्रों के गणना के अनुसार ही ग्रहों की स्थिति का फल बताया जाता था और यही पद्धति है वैदिक पद्धति, जो कि असली फल या सूक्ष्म फल प्रदान करने वाली पद्धति मानता हूं मैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज सबसे पहले सूर्य की स्थिति अगर शतभिषा नक्षत्र में हो और सूर्य नक्षत्र शतभिषा में चारों चरणों में जातक को उसकी वृत्ति को थोड़ा कुटिल बनाता है और गुरु की दृष्टि अगर हो इस पर शुभ, तो फिर फल परिवर्तित हो जाते हैं, फल शुभ भी हो जाते हैं। गुरु की दृष्टि होने से शुभता आ जाती है और क्रूर ग्रहों की अशुभता, उनकी स्थिति हो या दृष्टि हो सूर्य के साथ, तो ऐसा प्रभाव भी हो जाता है।
तो ये बताने की आवश्यकता नहीं है कि सूर्य पहले चरण में क्या फल देगा, दूसरे में, तीसरे में, चौथे में, क्योंकि वर्णित है कि सूर्य शतभिषा नक्षत्र के चारों ही चरण में एक जैसा फल देने वाले होते हैं। कुटिल प्रवृत्ति बना देता है ये जातक की। अगर गुरु की दृष्टि शुभ फल ना प्रदान कर रही हो तो, यानी सूर्य को बृहस्पति अपनी दृष्टि के द्वारा शुभ ना कर रहा हो तो अवश्य ये फल इसी तरह से बताया गया है। लेकिन ऐसे सूर्य पर जो कि शतभिषा नक्षत्र में हो और उस पर ग्रहों की दृष्टि का प्रभाव क्या होता है, वो इस फल को बदल सकता है। तो देखते हैं चंद्रमा का फल क्या बताया गया है। चंद्रमा की दृष्टि ऐसे सूर्य पर हो जो कि शतभिषा नक्षत्र में है तो सुखहीन जीवन का संकेत मिलता है। एक तो कुटिल बताया ही गया, फिर सुखहीन जीवन व्यतीत करने को और करेले की तरह से कड़वा, यानी एक करेला और दूसरा नीम चढ़ा, ऐसी कहावत इस पर लगती है। ये जातक विपरीत लिंग के मध्य धन प्राप्त करने वाला लेकिन होता है। मंगल की दृष्टि ऐसे सूर्य पर हो तो वकालत के पेशे में वो सफल होता है। और शतभिषा नक्षत्र में स्थित सूर्य पर अगर बुध की दृष्टि हो तो दूसरे के लिए परेशानी पैदा करने वाला होता है, उसका व्यवहार भी अलग ही प्रकार का होता है। अब गुरु की दृष्टि हो ऐसे सूर्य पर जो कि शतभिषा नक्षत्र में है तो जातक को उदार भी बनाती है, परोपकारी भी बनाती है, बुद्धिमान भी बनाती है, यानी कुल मिलाकर के शुभ ग्रह की दृष्टि होना अच्छा माना गया है। शुक्र की दृष्टि हो ऐसे सूर्य पर तो जातक को जीवन में सभी प्रकार के सुख प्राप्त होते हैं। सभी प्रकार के सुखों से मतलब यह है कि भौतिक सुखों की प्राप्ति उसको लगातार होती रहती है। और उस, अगर वो पुरुष है तो स्त्रियों के किसी कार्य से भी उसको आर्थिक लाभ होता है। शनि की दृष्टि हो ऐसे सूर्य पर तो शत्रु हंता बनाती है। शत्रु हंता का मतलब शत्रुओं को पराजित करने वाला, अपने वाक युद्ध या फिर शारीरिक बल के कारण से वो शत्रु हंता होता है। थोड़ा अभिमान भी होता है, दम्भी प्रकृति उसकी होती है। अब शतभिषा नक्षत्र में चंद्रमा का फल क्या बताया गया? चंद्रमा की स्थिति अगर पहले चरण में हो शतभिषा नक्षत्र के तो चिकित्सक बनने की संभावना प्रबल होती है। अगर कोशिश करे वो जातक तो अवश्य चिकित्सक बनने की तरफ वो आगे बढ़ सकता है। ये जातक थोड़ा सा हटी और गोपनीय प्रवृत्ति वाला भी कहा गया है। चंद्रमा दूसरे चरण में हो शतभिषा नक्षत्र के तो यहाँ पर ज्योतिष शास्त्र में पारंगत बनाने वाला संभावना होती है। यहाँ भी उसको अगर रुचि है और कोशिश करता है तो ज्योतिष शास्त्र में पारंगत हो सकता है ये। लेकिन जातक में कुछ न कुछ प्रकार का जुआ जैसी कोई प्रवृत्ति भी होती है। तीसरे चरण में अगर चंद्रमा की स्थिति हो शतभिषा के तो निर्भीक व्यक्तित्व प्रदान करता है चंद्रमा, और ये जातक शासकीय सेवा में हो या अपना बिजनेस करने वाला हो उसमें सफल अवश्य होता है। इस चरण में ये जातक सुरा प्रेमी भी कहा गया है, यानी उसको नशे की आदत होती है और जो कि बहुत हानिप्रद भी होता है उसके लिए, उसके हेल्थ को निश्चित रूप से खराब करने वाला सिद्ध होता है। चौथे चरण में चंद्रमा का फल सामान्य होता है, कोई विशेष शुभ भी नहीं होता, विशेष अशुभ भी नहीं होता। अब शतभिषा नक्षत्र में चंद्रमा किसी भी चरण में और सूर्य की दृष्टि उस पर हो तो राजा के समान मान सम्मान की प्राप्ति करने वाला होता है। मंगल की दृष्टि उसे विद्वान बनाती है और बुध की दृष्टि चंद्रमा पर हो, जो कि शतभिषा नक्षत्र में चंद्रमा है, तो जातक को धन बहुत प्राप्त होता है, यानी आर्थिक समृद्धि वाला ये होता है। गुरु की दृष्टि ऐसे चंद्रमा पर जो कि शतभिषा में है तो सुयोग्य बनाती है और मान सम्मान से प्रतिष्ठित यशस्वी भी होता है वो जातक। शुक्र की दृष्टि का फल थोड़ा सा अशुभ बताया गया है चंद्रमा पर, जो कि शतभिषा नक्षत्र में अगर चंद्रमा हो तो जीवन धन के मामले में अभावग्रस्त होता है। होता तब है जब चंद्रमा की महादशा या अंतर्दशा का समय हो। शनि की दृष्टि हो तो जातक जन्मजात भूपति होता है, धन प्रबल होता है, उसके पास धन अच्छा खासा होता है। शतभिषा नक्षत्र में मंगल हो तो मंगल पहले चरण में और शतभिषा नक्षत्र के तो जातक को कुसंगति प्रिय बनाता है ये मंगल। जीवन इसी कारण से दुखपूर्ण व्यतीत होता है। हालांकि ये जातक अपने पारिवारिक दायित्व को पूरी शक्ति से निभाने वाला भी होता है। दूसरे चरण में अगर मंगल की स्थिति हो शतभिषा के तो सामान्य फल कहे गए हैं, कोई विशेष शुभ या अशुभ नहीं प्राप्त होते। तीसरे चरण में अगर मंगल की स्थिति हो शतभिषा के तो बचपन रोग से ग्रस्त होकर के व्यतीत होने वाला फल कहा गया है, पर मंगल की दशा अंतर्दशा का समय हो तभी ऐसा होता है। चौथे चरण में मंगल हो शतभिषा के तो ये व्यवसाय में सफल बनाता है, कारोबार बिजनेस में उसको सफल बनाने वाला होता है। भाइयों बहनों से भी उसे पर्याप्त सहयोग और सुख मिलता है। अब शतभिषा नक्षत्र में मंगल ग्रह पर दूसरे ग्रहों की दृष्टि का फल सूर्य की दृष्टि हो तो जातक के पारिवारिक जीवन में सुख होते हैं, सुखों की प्राप्ति होती है, आर्थिक रूप से संपन्न होता है, भौतिक सुखों की प्राप्ति भी होती है। पर्याप्त धन और अच्छा लाइफ पार्टनर उसका होता है, संतान भी अच्छी होती है जिसके कारण अच्छा जीवन व्यतीत होता है। चंद्रमा की दृष्टि हो अगर ऐसे मंगल पर जो कि शतभिषा में है तो जातक को धनवान तो बनाती है, हालांकि मात्र सुख से ये वंचित भी करने वाली हो सकती है, ऐसी संभावना बताई गई है। बुध की दृष्टि हो अगर ऐसे मंगल पर जो कि शतभिषा के किसी भी चरण में है तो जातक को ये मृदुभाषी बनाता है बुध, और झूठ का सहारा ज्यादा लेता है हर बात में। गुरु की दृष्टि जातक को सद्गुणों वाला बनाती है और वो सत्ता पक्ष से भी लाभ प्राप्त करने वाला होता है। गुरु की दृष्टि अगर हो मंगल पर और वो मंगल हो शतभिषा नक्षत्र में। शुक्र की दृष्टि शतभिषा नक्षत्र में स्थित मंगल पर हो तो जातक को विलासितापूर्ण जीवन बिताने के प्रचुर अवसर प्राप्त होते हैं। शनि की दृष्टि के कारण ये जातक बुद्धिमान भी होता है, यशस्वी भी होता है और अपने मित्रों और विपरीत लिंग वाले मित्रों के द्वारा हे दृष्टि से देखा जाता है। शतभिषा नक्षत्र में बुध की स्थिति, बुध अगर शतभिषा नक्षत्र के पहले चरण में हो तो ये जातक अपना बिजनेस करने वाला होता है या फिर कोई अपना प्रोफेशनल कार्य करने वाला भी हो सकता है, यानी किसी कार्य की प्रैक्टिस भी अपनी करने वाला होता है, फ्रीलांस करने वाला भी हो सकता है, मतलब वो नौकरी करने वाला नहीं होता और अपने इस कार्य में उसको सफलता भी अवश्य प्राप्त होती है। अब दूसरे चरण में अगर हो बुध की स्थिति शतभिषा के तो यहाँ जातक को बड़े भाई से सहायता प्राप्त होती है। मंगल भी साथ में बैठा हो बुध के तो 25वें वर्ष में विवाह का योग बनता है। वो जातक हो या जातिका, ज्योतिष के शास्त्रों में जातक शब्द का ही प्रयोग दोनों के लिए किया गया है। तीसरे चरण में बुध की स्थिति हो अगर शतभिषा के तो मंगल के साथ युति भी हो तो 31 वर्ष की अवस्था तक जातक को कठिन संघर्ष करने पड़ते हैं जीवन के लिए और वैवाहिक जीवन उसका सुखपूर्ण नहीं हो पाता। चौथे चरण में अगर बुध की स्थिति हो शतभिषा के तो यहाँ जातक को पर्याप्त धन दौलत प्रदान करने वाली स्थिति ये बुध बनाता है। अब शतभिषा नक्षत्र में बुध पर ग्रहों की दृष्टि का फल, सूर्य की दृष्टि हो शतभिषा नक्षत्र में स्थित बुध पर तो जातक को चतुर बनाता है, बलिष्ठ बनाता है ये सूर्य, और दम्भी भी बनाता है, थोड़ा अभिमान भी होता है, मल विद्या का वो ज्ञान रखने वाला होता है।
चंद्रमा की दृष्टि हो अगर ऐसे बुध पर जो कि शतभिषा नक्षत्र में, तो जलीय वस्तुओं के किसी कार्य से जल में पैदा होने वाली वस्तुएं भी हो सकती हैं या तरल पदार्थों का कोई कार्य वो करने वाला होता है, उससे लाभान्वित भी होता है। मंगल की दृष्टि हो ऐसे बुध पर जो कि शतभिषा में किसी भी चरण में है वो बुध, उस पर मंगल की दृष्टि है तो जातक धन का उपार्जन करने के लिए छोटा मोटा कार्य करने में भी नहीं हिचकिचाता। अब बृहस्पति की दृष्टि अगर हो ऐसे बुध पर जो कि शतभिषा में, तो जातक किसी छोटे शहर या छोटे स्थान का कोई प्रमुख होता है या फिर शासकीय विभाग में वो नौकरी करने वाला भी हो सकता है। शुक्र की स्थिति हो ऐसे बुध पर जो कि शतभिषा में है तो संतान की दृष्टि से ये ठीक नहीं मानी गई शुक्र की दृष्टि। ये जातक कुसंगति का शिकार भी हो सकता है। शनि की दृष्टि हो ऐसे बुध पर जो कि शतभिषा में है तो जातक को क्रूर कर्मी बनाती है, यानी कोई ऐसा कार्य है जो कि क्रूरता से संबंध रखता हो, और सुखों को कमी करने वाली भी शनि की दृष्टि होती है बुध पर, बुध जो कि शतभिषा में हो। शतभिषा नक्षत्र में अब बृहस्पति ग्रह की स्थिति चारों चरणों में क्या फल देती है? पहले चरण में अगर बृहस्पति की स्थिति हो शतभिषा के तो उसकी माता को काफी कष्ट उठाना पड़ता है। ये जातक शासकीय सेवा में होता है और आयु का इकतीसवां वर्ष उसके लिए ठीक नहीं होता, उसमें कोई चोट लगने का खतरा होता है। दूसरे चरण में अगर बृहस्पति की स्थिति है शतभिषा के तो यहाँ वैवाहिक जीवन में थोड़ी गड़बड़ होती है, सुख वैवाहिक जीवन से संबंधित डिस्टर्ब होता है। तीसरे चरण में अगर बृहस्पति की स्थिति हो शतभिषा के तो यहाँ पाप ग्रहों की दृष्टि अगर है और बृहस्पति की अगर महादशा या अंतर्दशा का समय बाल अवस्था में चल रहा है, मतलब बाल्यावस्था में है, तो ऐसे में ये बृहस्पति की स्थिति शतभिषा नक्षत्र के चौथे चरण में बालारिष्ट का योग भी बनाती है। बचपन में शरीर कष्ट ज्यादा होते हैं। अब शतभिषा नक्षत्र में बृहस्पति पर ग्रहों की दृष्टि का फल क्या होता है? सूर्य की दृष्टि अगर हो बृहस्पति पर जो कि शतभिषा नक्षत्र में है तो आकर्षक व्यक्तित्व वाला बनाती है ये। चंद्रमा की दृष्टि का फल ये होता है कि जातक नेतृत्व करने की क्षमता उसमें होती है और वो अपने लोगों में, अपने समाज के लोगों में या अपने शहर में या अपने क्षेत्र में प्रमुख भी बनता है। मंगल की दृष्टि सत्ता पक्ष से लाभ दिलाने वाली होती है और कृपा पात्र सरकार का बनता है ये। उसे अर्थ लाभ भी सरकार से होता है। बृहस्पति पर अगर बुध की दृष्टि हो, बृहस्पति शतभिषा में हो, तो जातक को धार्मिक प्रवृत्ति देता है और शांति प्रिय बनाता है। ये ये स्त्रियों में भी प्रिय बनाता है अगर पुरुष हो तो। शुक्र की दृष्टि हो ऐसे बृहस्पति पर जो कि शतभिषा में है तो जातक सद्गुणों से युक्त होता है, विद्वान भी होता है, सत्ता पक्ष से यहाँ भी लाभ प्राप्त करने वाला ये होता है। शनि की दृष्टि बहुत कम शुभ फल देने वाली होती है। शनि की दृष्टि शुभ फल तो देती है लेकिन बहुत कम देती है, मतलब उसकी महत्वाकांक्षाएं किसी हद तक अवश्य पूरी होती हैं। शतभिषा नक्षत्र में शुक्र की स्थिति हो तो शुक्र पहले चरण में अगर शतभिषा नक्षत्र के शुक्र है तो जातक को किशोर अवस्था में ही काम प्रवृत्ति में आसक्त करने वाला ये प्रभाव होता है। ये अगर शुक्र की दशा या अंतर्दशा युवा अवस्था में पड़ जाती है या खास करके किशोर अवस्था में ही पड़ जाती है, युवा अवस्था के शुरुआत में, तो ये फल शुक्र का इस प्रकार से खूब प्रभावी होता है उस पर। ये जातक किशोर अवस्था से ही कामुक प्रवृत्ति वाला बन जाता है और काम प्रवृत्ति में आसक्त होता है। जातक का जीवन लेकिन सुखी होता है आगे चल करके। दूसरे चरण में अगर शुक्र की स्थिति हो शतभिषा के तो रसायन शास्त्र का विशेषज्ञ बनाने वाली होती है और रसायन या विज्ञान के क्षेत्र की समझ रखने वाला होता है। तीसरे चरण में अगर शुक्र की स्थिति हो शतभिषा के तो ये स्थिति जातक का व्यक्तित्व आकर्षक बनाती है। जातक व्यवहार में कुशल होता है और कुशलता और जीवन शीर्षस्थ पद पर पहुंचने की क्षमता भी उसमें होती है। काम भाव भी इसमें थोड़ा ज्यादा होता है। चौथे चरण में अगर शुक्र की स्थिति हो शतभिषा के तो कभी-कभी शिक्षा में बाल्यावस्था में लेकिन ये कमी करने वाला हो सकता है। शिक्षा में रुकावटें भी इस कारण से आ सकती हैं। शुक्र अगर हो शतभिषा नक्षत्र के चौथे चरण में, शुक्र का समय चल रहा हो, दशा अंतर्दशा चल रही हो शिक्षार्थी जीवन में, और शुक्र के साथ अगर बुध की युति भी हो तो ऐसी स्थिति में चौथे चरण में शुक्र की स्थिति नीचे से लेकर ऊंचे पद तक पहुंचाने वाली होती है।
उच्च सम्मान दिलाने वाली होती है। अब ऐसे शुक्र पर सूर्य की दृष्टि का फल और शुक्र हो शतभिषा नक्षत्र के किसी भी चरण में, ये दृष्टि सूर्य की जातक को साहसी बनाती है और धनवान भी बनाती है। चंद्रमा की दृष्टि जातक को उसका व्यक्तित्व आकर्षक बनाने में मदद करती है। मंगल की दृष्टि का फल ये होता है कि जातक कठोर परिश्रमी होता है, बहुत कठोर परिश्रम करने वाला होता है और उसके जीवन में निरंतर थोड़ी बहुत रुकावटें भी आती रहती हैं। बुध की दृष्टि हो तो ये जातक धार्मिक शास्त्रों का ज्ञान रखने वाला और यशस्वी होता है। गुरु की दृष्टि जातक को धनवान बनाने के साथ साथ उसमें संगीत और किसी न किसी कला में रुचि भी पैदा करवाने वाली होती है। शनि की दृष्टि सौभाग्य की सूचक है। ये जातक व्यक्तित्व का आकर्षक होता है, यानी आकर्षित करने वाला होता है। खास करके विपरीत लिंग वालों को विशेष रूप से इसका व्यक्तित्व आकर्षित करता है। शतभिषा नक्षत्र में शनि का फल क्या होगा? अब शनि के फल के बारे में कहा गया है कि पहले चरण में शतभिषा के अगर शनि हो तो यहाँ सुखी वैवाहिक जीवन, पारिवारिक जीवन की सूचना मिलती है। ये जातक ईमानदार होता है, परिश्रमी होता है, वैज्ञानिक अनुसंधानों में रुचि रखने वाला और लाभान्वित भी होता है। दूसरे चरण में अगर शनि की स्थिति हो शतभिषा में तो शुभ फल यहाँ नहीं बताए गए। ये जातक काम प्रवृत्ति वाला ज़्यादा होता है और ऐसे ही काम प्रवृत्ति के विषय को ढूंढता रहता है। अगर वो पुरुष है तो पर स्त्री गामी बनने की लालसा उसमें हमेशा रहती है, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि होता ही हो, क्योंकि शुभ ग्रहों की दृष्टि का फल इसको रोक भी देता है। उग्र स्वभाव लेकिन होता है और रुक्ष वाणी, रूखी वाणी बोलने वाला भी होता है। तीसरे चरण में अगर शनि की स्थिति हो शतभिषा के तो उच्च कोटि की प्रतिभा दिलाती है। ये कठिन से कठिन कार्यों को भी पूर्ण करने वाला ये होता है। सेना में भी लाभान्वित हो सकता है, पुलिस की सेवा में हो तो वहाँ भी लाभान्वित हो सकता है, या किसी भी अच्छी सिक्योरिटी सर्विस में वो नौकरी करने वाला हो तो मान सम्मान प्राप्त करता है। चौथे चरण में शनि की स्थिति और शतभिषा के तो वैभव संपन्न बनाती है। पैसा खूब होता है उसके पास और विदेशों से भी पैसा धन कमाने वाला होता है। कभी-कभी अगर चौथा हाउस जन्म कुंडली का अगर ऐसी सूचना देता है तो विदेश में रहने वाला भी होता है, स्थायी निवास करने वाला भी बनाता है। ये पारिवारिक जीवन सुखपूर्ण व्यतीत होता है। पचपन वर्ष की आयु में वो अपने लाइफ पार्टनर के कारण, उसकी बीमारी के कारण परेशान होता है।
सूर्य की दृष्टि हो ऐसे शनि पर जो कि शतभिषा नक्षत्र में है, ये दरिद्रता की सूचक होती है, यानी धन का अभाव यहाँ पर सूचित किया गया है। उसका लाइफ पार्टनर लेकिन सुंदर होता है, ऐसा संकेत भी बताया गया है। चंद्रमा की दृष्टि हो शनि पर जो कि शतभिषा में है तो जातक चरित्र का अच्छा होता है, लेकिन मातृत्व स्नेह से वंचित भी होता है। मंगल की दृष्टि विदेश में वास करने वाला बनाती है, ऐसा संकेत मंगल की दृष्टि के कारण शनि पर जो कि शनि शतभिषा में हो होता है। बुध की दृष्टि शनि पर जो शनि शतभिषा में है शुभ फल देने वाली होती है। ये जातक धनी और शासक वर्ग में उच्च पद प्राप्त करने वाला होता है। गुरु की दृष्टि हो ऐसे शनि पर जो कि शतभिषा के किसी भी चरण में है तो शुभ फल यहाँ भी कहे गए हैं। ये जातक शरीर से हृष्ट पुष्ट होता है और प्रतिरक्षा सेवा में किसी उच्च पद पर सम्मान प्राप्त करने वाला होता है, या फिर अगर कुछ और कार्य करता हो जैसे बिजनेस करता हो तो मंत्री तुल्य मान सम्मान प्राप्त करने वाला होता है। शुक्र की दृष्टि हो ऐसे शनि पर जो कि शतभिषा के किसी चरण में भी हो तो सामान्य फल मिलते हैं। शुक्र की दृष्टि का कोई विशेष शुभ या अशुभ फल नहीं कहा गया। अब शतभिषा नक्षत्र में राहु का फल क्या कहा गया है? शतभिषा नक्षत्र में राहु अगर अकेला हो तो विशेष शुभ फल नहीं मिलते, या फिर किसी ग्रहों के साथ उसकी युति हो तो उस ग्रह की प्रकृति के अनुसार राहु शुभ या अशुभ फल दे सकता है। उसकी दृष्टि राहु पर अगर किसी ग्रह की दृष्टि हो तो भी अच्छे बुरे फल इसी तरह से देखने होते हैं। शतभिषा नक्षत्र के पहले चरण में अगर राहु की स्थिति है और शनि या बुध की दृष्टि भी उसके ऊपर पड़ रही है राहु पर, तो तपेदिक रोग का खतरा होता है, यानी टीबी रोग का होने का या फेफड़े से संबंधित कोई गंभीर रोग होने का खतरा भी हो सकता है। दूसरे चरण में राहु हो और उस पर बृहस्पति की दृष्टि हो तो शुभ फल कहा गया है। ये जातक उच्च पद पर पहुंच जाता है, यानी जो भी कार्य करता है उसमें उच्च पद, उच्च सम्मान प्राप्त करने वाला होता है। राहु की स्थिति शतभिषा नक्षत्र के तीसरे चरण में अगर हो और साथ में शनि की युति भी हो तो जातक नौकरी में कोई ऐसे कर्म करता है, नौकरी करता है और नौकरी में कोई ऐसे कर्म करता है, कार्य करता है, ऐसे कुकर्मों का करना उसकी इस प्रवृत्ति के लिए खतरनाक होता है। यानी वहाँ पर वो चोरी कुछ मात्रा में कर सकता है, ये कुकर्म की प्रवृत्ति का प्रदर्शन भी करने वाला उस नौकरी वाले स्थान पे होता है।
हालांकि ये उदार प्रवृत्ति वाला होता है, लेकिन बदनामी इस कारण से उसकी होती है। चौथे चरण में अगर राहु की स्थिति हो शतभिषा के और यहाँ पर चंद्रमा भी उसके साथ हो, चंद्रमा की युति हो, तो माता पिता के लिए ये स्थिति अशुभ बताई गई है। अब शतभिषा नक्षत्र में केतु की स्थिति का फल क्या कहा गया? शतभिषा नक्षत्र में केतु अच्छे फल नहीं देता और केतु शतभिषा नक्षत्र के चाहे पहले चरण में हो, दूसरे में हो, तीसरे में हो या चौथे में हो, तो ये केतु चारों चरणों में शतभिषा के जातक को पैसे का अभाव सूचित करता है। यानी केतु के समय में धन का अभाव होता है, अभावग्रस्त जीवन व्यतीत करना पड़ता है। और करना कब पड़ता है? जब केतु का समय चल रहा हो, केतु की दशा या अंतर्दशा के समय में। ये इस कारण से दुख उसको होता है और दुख आर्थिक अभाव के कारण दुखी जीवन की ही सूचना यहाँ पर केतु दे रहा है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें आपने समझा सूर्य से लेकर के केतु तक सभी ग्रहों का फल शतभिषा नक्षत्र में कैसा होता है और शतभिषा नक्षत्र के सभी चरणों में अलग-अलग फल आपने समझा। फिर अलग-अलग ग्रहों की दृष्टि का फल भी उस ग्रहों पर आपको बताया गया है कि क्या होता है, किस ग्रह की शतभिषा नक्षत्र में स्थिति है और कौन से ग्रह की उस शतभिषा में स्थित ग्रह पर दृष्टि है। तो जो ग्रह शतभिषा नक्षत्र के किसी भी चरण में कैसा भी फल आपको बताया गया है, उसके फल में दृष्टि वाले ग्रह का फल परिवर्तन करने वाला भी होता है। शुभ को कभी-कभी अशुभ भी बना देता है दृष्टि वाला ग्रह, और कभी-कभी अशुभ को शुभ बनाने की ताकत भी रखता है। तो इसके लिए ग्रहों का किस नक्षत्र के किस चरण में होना, कौन से ग्रह की उस पर दृष्टि होना बड़ा महत्वपूर्ण है। तो आज का वीडियो था शतभिषा नक्षत्र के लिए। अब आगे जो इसके बाद का वीडियो है वो होगा पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र के लिए। पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में ग्रहों की स्थिति का फल बताएंगे अगले वीडियो में, और उन ग्रहों पर दूसरे ग्रहों की दृष्टि के फल के कारण क्या प्रभाव पड़ता है, क्या परिवर्तन होता है, ये भी आपको बताएंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और ज़रूरी बात यह है कि जन्म कुंडली की कंसल्टेशन अगर कोई चाहे तो वो मैं नक्षत्र गणना के अनुसार आपको कंसल्टेशन देता हूँ। ज्योतिषीय परामर्श में आप आने वाले समय के बारे में नक्षत्र गणना के अनुसार जान सकते हैं, या कोई प्लानिंग है या कोई आगे आने वाले समय के बारे में कुछ प्रश्न जानना चाहते हैं ग्रह की नक्षत्र अनुसार स्थिति के कारण से।
तो उसका कुछ उपाय की ज़रूरत है तो वो भी आपको नक्षत्र गणना के आधार पर ही बताया जाएगा। इसके लिए आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और सामने भी डिस्प्ले किए गए हैं। और अगर आपको ज्योतिष शास्त्र को सीखने में रुचि है तो ज्योतिष का कोर्स भी करवाते हैं। ज्योतिष का कोर्स घर बैठे आप कंप्लीट कर सकते हैं, ऑनलाइन कोर्स अवेलेबल है। पूछताछ इन्हीं नंबरों पर आप व्हाट्सएप पर कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले नक्षत्र की चर्चा करेंगे। नमस्कार।